प्राइम टेम में आपका स्वागत है अब रूप करते हैं आज के हेड्लाइन्स पर कॉंग्रेस नितर राहूल गांधी लंडन के लिए हुए रवाना कई इवेंट्स में होंगे शामिल और आइडिया पोर इंडिया पर करेंगे चर्चा सुप्रीम कोर्ट ने 1988 रोड रेज मामले में नवजोत सिंग सिध्धु को एक साल की सजा सुनाई धरा 304-1 के तहट गर इरादतन हत्या के लिए सिध्धु दोशी और बुधवार से आम जंता के लिए खुला मंत्रा आले अब सिध्धे मंत्री के कार्याले में जाकर दे सकेंगे आवेदन और अब खबरे विस्तार से नागपुर में गर्मी से मनने वालों की संख्या में उलेख निया वृत्धी हुई है इसलिए बेघर और गरीब लोगों की मौतों की संख्या में भारी वृत्धी हुई है पिछले तीन महीने से लगादार ताबमान बढ़ रहा है और मार्च में चार लोगों की मौत हुई है अप्रेल में पांच मौते दर्च की गई थी साथ ही मई महा में अब तक तीन मौते हो चुकी है बरोबर आहे नाकपूर पुलिस्टेशन आमचा पुलिस्टेशन तसिल परिसरा मदे गेल्या तीन महीने पसुन उनाला मदे उश्मवाद धाताने कि वा बढ़के बेवरज जे लोका है बेघर लोका है त्यांचे मौत्तिव जप्रमान वाडलेला है मार्श मदे साधरन चार पुरुष बेघर पुरुष मयद जाले उते एप्रिल मदे एकोंड पाच मुरुत्यु आहे तसमे मदे आत्ता परेंत आत्ता अकस्मात मुरुत्यु जे संक्यातीना है तर नाकपूर आने एकोंडस परिसरातल वाडलेला तापमान आणि त्या मुले उना मुले होनारा मुरुत्यू याचा आकडे वारी फोडिवाड जाले लिया है नागरिकानना आमचा आवाना है कि दुगवारी एक ते चार जावेला उनाचा प्रमाण हेपीक वर असत जासता असत सिधापड़ी पुलिस ने नागपूर में वाहन चोरी करने के आरोप एक व्यक्ति को गिरफतार किया है उसके पास से बारा दो पहिया सहीद कुल चार लाख अस्ती हजार का सामान चप्त किया है अठा में को जिब डीवी दस्तार रात में गश्ट पर था तब सिताबड़ी पुलिस ने आरोपी रुषप और फलालो शाम असोपा को भधवी से शिताफाइन राचुन एमपी बस्तायन से ग्रफतार कर लिया हिरासत में लेने के दोरान आरोपी ने अपना जुर्म कबूल कर लिया उसके पास से चार एक्टिवा, एक पैशन, एक शाइन, छे डियो जैसे चार लाख अस्ती हजार रुपे मुल्य के कूल बारा दो पहिया वान जब्त किये गए आरोपी के खिलाफ नागपुर के विभिन थानों में चोरी और अन्यपराधो के गुल पंधरा मामले दर्ज है आरोपी पुलिस हिरासत में है और सह पुलिस निरिक्षक संतोष कदम आगे की जांच कर रहे है मिके बी न्यूस केले क्यामरा परसंट रोशन बोकड के साथ लीना कट्रे की रिपोर्ट अंतरगत चे दोन गुने त्यास बरोबर नाकपूर शहरातिल जरीपट का लकडगंज, नंदनवन, कोतवाली, तहसील, सोनेगाव, पुडकेश्वर और गनेश पेटाशा वेगवेगला पुलिस टेशन चा आभिले का वरेल एकुन 12 गुने उगड की सान लिले है नमुत कारवाई मदे पोहावाज जैपाल राठोड, तहस बरोबर तैंच पथक याननी काम करूँन हे गुने उगड की सान लिले है मननी पुलिस सायुकत नाकपूर शहर अमितेश कुमार सायब, मननी आश्वधी धुर्जे मडम मननी नमीन चंद्रेटी सायब, DCP जुन तो अधरनी पखाले सर, अधरनी निलेश पालवे सर, आनी आमचे प्रभरी वपोनी, अमुल काचोले सायब तसे डिभी पत काची इंचार्ज, API कदम सायब यांचा मारग दर्शना मदे हाथ अपवास करने अताले लिला है जुने वाहनाई त्या गवाहनाचे चावी तोड़ून, कुलूक तोड़ून तो गवाहन चोरी करत होता आनि तेंचे वडिल कैंसर ग्रस तासले मुले, इतर लोकान वडिलांचे इलाजा सर्टी पईशन चे गरजायाई आशे बहानाद यून तेंचे गड़ा हाँ वाहन गांठ होता आनि आश्या माध्यमात उन पईशे यून स्वताचे शोकासरटी हाँ पईशे वापरता है आशे अपलेला माहिती मलाली त्या आधारा उवड अपन आरोपी ला ताबेत यून नम्बद गुने उवड के सांगिले अरूपी के पूरेत गूलनाखे ओज़देकाख वरिशे माध्यमात आपकर अपन आरोपी मलेकाए बन में आपक पूरवां आपकर बनामद चोरे वितरिकत प्रकार प्रामानाँ मधे वेकन 15 गुने आरोपी विरुत दाखलाहे अनि यहासा पूर्वीरे साह पूरवीर साह वने में बस्टान के सामने एक आटो बलट गया जिसे आटो में बैठी महिला घायल हो गई इस समन्द में वने पुलिस ने आटो चाला के खिलाफ मामला दर्च कर लिया है वने में गुरुवार सुबह साड़े दस बजे बस्टान के सामने की आतरी आटो के पलट जाने से दो महिला एक घायल हो गई है घायल महिलाओं को इलाज के लिए ग्रामिन अस्पिताल में भरती कराया गया जबकि वने पुलिस ने चाला के खिलाफ मामला दर्च कर लिया है प्राप्त जानकारी के अनुसार वनी से नंद पेरा मार्क पर आवैद यातरियों को ले जा रहे तीपहिया वाहन के चालक ने लापरवही से गाड़ी चलाई और बस्टान के सामने पलट दिया उस वक्त आटो में दो महिला यातरी बैठी थी हाथसे में अनिता जांग्टे और शुभा वागड एक हायल हो गए बताय जा रहा है कि चालक शराब के नशे में और बीना लाइसेंस के गाड़ी चला रहा था विकेबी नियूस के लिए ये वतमाल से अजित महिंद्रे की रिपोर्ट ये वतमाल के मारेगाव तालुपा के पहाबल गाव में मनसे ने 6 साल की बच्ची पर हुए अद्धाचार के खिलाफ पिरोत मार्च निकाला और तहसिल कार्याले और पुलिस टेशन पर जाकर प्रतरशन किया मारेगाव पुलिस टाने इलाके में रेप और योन शोशन के मामलों में भारी जाफा हुआ है मनसे के प्रदेशबाद ध्यक्ष रजूंबारकर ने मांग की है कि आरोपियों को मौत की सजा दी जाए पहलपाल के मारोती भंडल ने बच्ची को प्रताडित किया और उसे खेत में काटे की जाड़ी में फेक कर मारनी की कोशिश की मनसे ने कहा है कि समाज को स्तब्द कर देने वाले इस घटना में विर्लूत रवईये के आरोपियों के खिलाफ सक्त कारवाई की जानी चाहिए अनि जामान थोनार नाई या करिता तुम्हाला काय करता है आनि तैची पुरावे चार्शिट दो न्दियो स्लेट धरी दामल चाले परुंद तैचे प्रतेक्ष्ट दरिश्में पुरावे जो काई तपास है तो निपक्षवाईला पाजिये आनि तो आरोपिय शूट ले गेलाना पाजिये यह उड़ी विननती आमी तुम्हाद देना तुम्हाला अपेक्षा है कि तुम्हे आच्चे आच कलेक्टर ता बोलून आमाला कलवाल थे नाही तर हाच मोर्चे आमाला ज उस कुषेतर में पिंजरा लगा के गया था आधी रात के करीब एक तेंदुवा पिंजरे में फस गया और उसे बनविभाग ने अपने कबजे में ले लिया वक्त हो चला एक ब्रेक का मिल देख चड़ से ब्रेक के बाद लाव यू दिपिका बाई सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरिट कालर मेरा फेवरिट देस्टिनेशन मेरी फेवरिट डिश पर कोई ये नई पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूं अरे यार जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहांच ही जाता है सुरुची मसाले खाने में हो रुची तो घर लाइए सुरुची अपने सपनों के उडान भरने के इच्छा तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूत होने चीए जो देता है Flywheel Aviation Academy Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट है जहां पर airlines and airport hospitality और tourism management साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे benefits आप पास सकने है Flywheel Aviation Academy One degree, three job opportunities Flywheel Aviation Academy Gives you a degree or diploma with a job Flywheel Aviation Academy 365 Gani Nagar LAD College Square Beside करनाच का बैंक नागपुर जनाब तकलीफ उठने बैठने की नहीं तकलीफ बवासिर की है बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आईरुवेद तथा आधनिक लेजर से उपचार अभियोदै पाइल्स लेजर हॉस्पिडल लोहार समाज भवन के पीछे महापुष्प सोसाइटी शताब दीनगर चौक से मनीशनगर रोड नागपुर कॉल और विजिट करें ब्रेक के बाद आपका स्वागत है नए दिल्ली में सांसफ संजराउत ने के रिट सौमाईया पर प्रतिक्रिया देते हुए कहां कि सौमाईया एक विक्रुद आदमी है उन्हें हजार करोड रुपे का दावाद दाखिल करना चाहिए यूद फाउंडेशन को दिया दान संदिक्द है सौमाईया को राष्टपती से मिलना चाहिए या परप के रिजॉर्ट को गिराने के लिए इंटरनेशनल कोर्ट ओफ जस्टिस जाना चाहिए ऐसी प्रतिक्रिया संजराउत ने दी है कॉंग्रेस निदा नौजट सिंग सिध्धु को 34 साल पुराने रोड रेस मामले में सुप्रीम कोट से जटका लगा है शिर्श अदालत ने सिध्धु को एक साल कारावास की सजा सुनाई है जस्टिस एएम खानविलकर और जस्टिस संजे किशन कॉल की बेंच ने ये फैसला सुनाया है अदालत ने अपने 15 मई 2018 के 1000 रुपे के जरुमानी की सजा को बदल दिया है कोट के फैसले के बाद सिध्धु ने अपनी प्रतिक्रिया दी है उन्होंने कहां कि वो कोट के आदिश का पालंग करेंगे सुप्रिम कोट ने गुरुवार को IPC की धारा 304-1 के तहट गैर इरादतन हत्या के लिए सिध्धु को दोशी तहराने की गुरुमान सिंग के परिवार की आचिका को खारिस कर दिया हाला कि कोट ने सिध्धु को धारा 323 के तहट अधिक्तम सजा दी इसके तहट नौजद सिंग सिध्धु को एक साल के लिए कारवास के सजा दी गई है फैसले के बाद पंजाब पुलिस ने कॉंगरस निता को गिरफतार करने की तयारी कर ली है पुलिस ने सजा काटने के लिए पटियाला जेल भेज सकती है रोड रेज का केस 34 साल पुराना है नौजद सिंग सिध्धु के साथ हुई ये घटना 1988 की है पंजाब के पटियाला में 27 दिसंबर 1988 को नौजद सिंग सिध्धु ने बीच सड़क पर अपनी गाड़ी पार्क कर रखी थी उसी समय गुरुमान सिंग दो अन्य लोगों के साथ बैंक से पैसा निकालने के लिए जा रहे थे बीच सड़क पर गाड़ी देकर सिध्धु ने उसे हटाने को कहा था बहस के बाद नौजद सिंग सिध्धु ने पीडित के साथ मारपिट की थी और मोके से फरार हो गये मारपिट के कारण गुर्मान खायल हो गए थे लोग उन्हें अस्पताल ले गए जहां डॉक्टरों ने उसे मुरुद घोशित कर दिया था इस मामले की सुनवाई कई साल चली सितंबर 1999 में निचली अदालत ने नौजद सिंग सिध्धु को आरोपों से बरी कर दिया पिडित पक्ष ने हाई कोर्ट में अपिल की हाई कोर्ट ने दिसंबर 2006 में सिध्धु समेट दो लोगों को गेर इरादतन हत्या मामले में दोशी करार दिया हाई कोर्ट ने थेश साल पहले दोनों दोशियों को तीन-तीन साल कैज सुनाई थी नौज़त सिंग सिध्धु और रुपिंदर सिध्धु ने हाई कोर्ट के आदेश को सुप्रीम कोर्ट में चुनाउती दि थी जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने सिध्धु को मारपिट मामले में दोशी करार देते हुए एक हजार रुपे का जुर्माना लगया था जब गुर्वार को गुजरात में हार्दिक पटेल और पंजाब में सुनिल जाख़र कॉंग्रेस को अलविदा कह रहे थे तब पुर्व कॉंग्रेस अध्यक्षर राहुल गांदी लंदन के लिए रवाना हो चुके थे राहुल गांदी लंदन में आईडिया फॉर इंडिया विशे पर भाशन देने वाले हैं को लंदन पहुच जाएंगे उनके साथ कॉंग्रेस निता सन्मान खुर्शित और प्रियंका खडगे भी कारेकरमों में शामिल होंगे मतादे की कोबिट महामारी के बाद हालात सामान्या होने के बाद राहुल गांदी पहली बार विदेश में होने वाले कारेकरम में शिरकत करेंगे पॉलिटिकल एक्सपर्ट राहुल की विदेश यातरा की टाइमिंग पर सवाल उठा रहे है रहुल गांधी जिन दिन लंडन के लिए रवाना हुए उस दिन गुजरात में हार्दिक पटिलनी कॉंगरेस का दावन छोड़ दिया गुर्वार को ही कॉंगरेस छोड़ने वाले पंजाब की निता सुनिल जाकर बीजेपी में शामिल हो गए अभी भारतिय जनता पार्टी ने गुजरात विधान सबाच चुनाव की तयारी तेज कर दी है अभी विधान सबाच चुनाव सर पर है और राहल 2024 के लिए अभियान चला रहे है कोरोना के मामलों में उच्छाल और गिरावट के बीच पूरे दो साल बाद बुदवार को आम आदमी के लिए मंतराले के दरवाजे खोल दिये गया है अब कोई भी व्यक्ति सीदे मंतरी के कारियाले में जाकर आवेदन दे सकता है मंतराले के खुलते ही पहले दिन करीब 2600 लोगों ने एंट ली है ये तब हुआ जब सरकार ने मंतराले के आम जन के लिए खोले जाने से सम्मदित कोई प्रचार प्रसाद नहीं किया था कोरोना के चलते सुलामार्च 2020 से मंतराले में प्रवेश पर रोक लगा दी गई थी इसके अलावा अधिकारियों वकरमचारियों की उपस्तिती घटा कर 50 फिस दितक कर दी गई थी कोरोना के मामले नियंदरन में आने के बाद अधिकांश दफ्तरों को फिर से खोल दिया गया लेकिन मंतराले के दरवाजे आम जन के लिए अभी भी बंद रहे हाना कि कोरोना काल में लोगों को किस प्रकार की असुविधा से बचाने के लिए गार्डन गेट पर जनता के निवेदन स्विकारने के लिए एक खिरकी बनाए गई थी हाना कि दूर्दराज से आने वाले लोगों को असुविधा होती थी गुड़ी पाड़वा पर राजी सरकार दवरा कोविट प्रतिबंध हटाए जाने के बाद से आमजन को मंतराले में प्रविश्की अनुमती मिलने का इंतजार था